जब आप stress में होते हैं तो इसका impact आपकी life में जुड़े हुए हर पहलू के उपर होता है वो चाहे फिर आपकी personal life हो आपकी family life हो या आपका career हो या कुछ भी ऐसी चीज जो आपके साथ जुड़ी हुई है पर आपको पता है कि कई बार आपकी stress का जो कारण है वो कोई और नही आप खुद होते हैं मुझे पता है कि सुनने में आपको ये बात अच्छी नहीं लगेगी बड़ी है सच है Hi friends, welcome to my channel. My name is Harman Deep Singh और मैं आज इसी topic के उपर बात करूँगा कि कैसे आप खुद कई बार अपनी stress का कारण बन जाते हैं और जाने अन जाने में आप blame जो है वो किसी और को करते रहते हैं तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं अपने इन चोड़ी चोड़ी वीडियो के तुरू कोशिश करता रहता हूँ कि कुछ ऐसे tips आपके साथ share करों जिसमें आप और हम अपनी life को और ज़्यादा better बना सकें तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों कहते हैं कि अगर आप grateful नहीं है अपनी life में तो आपसे वो भी छीन लिया जाता है जो आपके पास है दुवारा से सुनिए मैं ये कह रहा हूँ कि जब आप grateful या thankful नहीं होते अपनी life में तो आपसे वो भी छीन लिया जाता है जो आपके पास है कहेंबर क्या होता है कि हम लोग अपनी लाइफ में जितनी blessings हमारे पास हैं हम लोग उसके उपर focus नहीं करते हैं बलकि हम लोग उन चीजों के उपर focus करते रहते हैं जो हमारे पास नहीं है और यही कारण होता है कि हम लोग फिर हर चीज के उपर complaint करना शुरू कर रहेते हैं जैसे कि मेरे पास अच्छा घर नहीं है, मेरे पास अच्छी गाड़ी नहीं है, मेरे पास बहुत ज़्यादा कोई financial facilities नहीं है और ऐसी बहुत सारी चीजें जो अभी शायद आपकी life में नहीं हैं और इसका impact आपके subconscious mind के उपर बहुत ज़्यादा पड़ता है और इससे होता क्या है कि हमें हर चीज में negativity नजर आना शुरू हो जाती है और हम लोग ये करते करते जाने आन जाने में अपनी बहुत beautiful life को बहुत stressful बना लेते हैं तो दोस्तों इसका solution क्या है? क्या ऐसा करें कि अपनी जो life है उसमें at least इस कारण तो हमें stress ना हो कि हम खुद ही अपनी stress का कारण बन जाए अगर जो बहार की external factors हैं उनको हम लोग control नहीं कर सकते हैं लेकिन at least हम लोग खुद को तो change कर सकते हैं जिसके कारण हम खुद अपनी stress का कारण ना बने तो उसके लिए मैं सबसे पहले आपको ये advice करोगा at least अपनी life में जो जो blessings आपके पास already हैं आप उसके लिए thankful होना शुरू हो जाए उसके लिए positive mindset अप करना शुरू कर दे ये पहली चीज है जो आपने करनी है अपनी personal life में अपने खुद के created की हुई stress से relief पाने के लिए आप बजाए कि उन चीजों के उपर focus करें जो आपके पास नहीं है आप उन चीजों के उपर focus करना शुरू कर दे उनके लिए thanks करना शुरू कर दे जो आपके पास है और जब आप गौर से देखें कि तो बहुत सारी चीज़े हैं आपको जो बगवान ने आपको दूसरों स बहुत ज़्यादा बेटर दी है और दूसरी चीज जो आपको यहां पे करनी है वह यह करना है कि जहां पे आप थैंक्फुल होना शुरू हो गए हैं अब उन चीजों के लिए जो आपके पास हैं आप यह देखना बंद करें कि अभी आप कहां पे हैं आप यह देखना आपकी लाइफ में तो ऐसा नहीं है कि उसको रिमोव नहीं किया जा सकता अगर आप ध्यान से देखेंगे ध्यान से उसके उपर काम करना शुरू करेंगे तो दीरे दीरे आप वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जो आपने अभी तक नहीं हासिल किया तो अपना जो माइंड है अपने बस चेंज करना है अपनी थॉट्स चेंज करनी है अपनी लाइफ में प्रेजेंट की नेगिटिविटी को ध्यान में नहीं रखना अपने लाइफ की प्रेजेंट में जो पॉजिटिविटी है जो आपके पास ब्लेसिंग्स हैं उनके उपर ध्यान रखना है और इस चीज आपको बहुत जद आपकी लाइफ को बेटर बनाएगी और धीरे धीरे आप अपनी लाइफ में बहुत जद रेलाक्सेशन कील दरेंगे